मधुबन के बाबा मुरली वाले आपका क्या कहना।
लाखों दिलों के आप उजाले, आपका क्या कहना।
ओम शांति। आज 5 जून 2024 के प्यारे बाप दादा के साकार मधुर महावाक्य। आज की मुरली के सार में बाबा ने बार बार और विशेष स्मृति और नशा दिलाया कि तुम संगम युग के साहेबजादे हो, करण करावन हार बाप के बच्चे हो, सो सतयुग के शहजादे बनने वाले हो। बाबा कहे तुम्हारा इस सृष्टि में ऊंचे ते ऊंचा पोजीशन है। फिर कहा कि तुम बच्चों को नशा रहना चाहिए कि हम साहेबजादे साहेब शिव बाबा की श्रीमत पर विश्व में सुख शांति का राज्य स्थापन करते हैं। और ऐसी प्राप्ति करने के लिए कहा कि तुम बच्चों को विशाल बुद्धि बनना है, जामड़ी बुद्धि डल बुद्धि नहीं बनना है। साथ में विशेष कहा कि तुम बच्चों की बुद्धि तो सात फुट लंबी होनी चाहिए, क्योंकि अभी बाबा तुमको इतना अथा खजाना देते हैं जो 21 जन्म तक कुछ भी मांगने का नहीं रहता है। फिर विशेष सेवा के लिए कहा कि अभी तुम बच्चे साहेबजादे सो शहजादे बनने वाले हो, सर्विस में दधीचि ऋषि मिसल हड्डियां भी दे देनी है। बाबा कहे यहाँ हड्डियां देंगे अर्थात जिगरी सेवा करेंगे तो वहाँ सतयुग में अथा सुख वैभव मिलेंगे। और साथ में कहा अच्छी तबीयत के लिए चाहिए याद की यात्रा, वह खुशी रहनी चाहिए। ऊंच पद पाने के लिए विश्व सेवा में मददगार बनना है, कोई भी बात में गुरगुर नहीं करना है, किसी को नाराज नहीं करना है, ना नाराज होना है, अहंकार में भी नहीं आना है। और सेवा के लिए कहा कि नॉलेज बड़ी सहज है, समझाने वाले बड़े रमजबाज युक्ति युक्त चाहिए। बाबा अनेक प्रकार की युक्तियां बताते रहते हैं। फिर अटेंशन दिलाया कि तुम बच्चों को बड़ा शांति से सर्विस करनी है, तुम्हें कोई भी बात में अशांत नहीं होना चाहिए। बच्चों को सर्विस कर अपना और औरों का कल्याण करना है। सुनते हैं इन अनमोल महावाक्यों को विस्तार से। आज बाबा कहे मीठे बच्चे, तुम साहेबजादे सो शहजादे बनने वाले हो, तुम्हें किसी भी चीज की इच्छा नहीं रखनी है, किसी से कुछ भी मांगना नहीं है। आज मुरली से प्रश्न है, तबीयत को ठीक रखने के लिए कौन सा आधार नहीं चाहिए? उत्तर में बाबा ने कहा, कई बच्चे समझते हैं वैभव के आधार पर तबीयत ठीक रहेंगी, परंतु बाबा कहते हैं बच्चे यहाँ तुम्हें वैभव की इच्छा नहीं रखनी चाहिए, वैभव से तबीयत ठीक नहीं होंगी। तबीयत ठीक रखने के लिए याद की यात्रा चाहिए। कहा जाता है खुशी जैसी खुराक नहीं, तुम खुश रहो, नशे में रहो, यज्ञ में दधीचि ऋषि मिसल हड्डियां दो तो तबीयत ठीक हो जाएंगी। ओम शांति।
बाप को कहा जाता है करण करावनहार, तुम साहिबजादे हो, तुम्हारा इस सृष्टि में ऊंचे ते ऊंचा पोजीशन है। बाबा कहते हैं आप बच्चों का ऊंचे ते ऊंचा पोजीशन क्यों है? क्योंकि शिव बाबा है करण करावनहार और उनके हम बच्चे हैं साहिबजादे, इसलिए हमारा है ऊंचे से ऊंचा पोजीशन। तो बाबा कहे तुम बच्चों को नशा रहना चाहिए कि हम साहिबजादे साहिब शिव बाबा की मत पर अब फिर से अपना राज्य भाग्य स्थापन कर रहे हैं। यह भी किसी की बुद्धि में याद नहीं रहता है। बाबा सभी सेंटर्स के बच्चों के लिए कहते हैं, अनेक सेंटर्स हैं, अनेक बच्चे आते हैं, हर एक की बुद्धि में सदैव याद रहे कि हम बाबा की श्रीमत पर फिर से विश्व में शांति सुख का राज्य स्थापन कर रहे हैं। सुख और शांति यह दो अक्षर ही याद करने हैं। तुम बच्चों को कितना ज्ञान मिलता है, तुम्हारी बुद्धि कितनी विशाल होनी चाहिए, इसमें जामड़ी बुद्धि नहीं चल सकती। अर्थात जिनकी बुद्धि में विचार सागर मंथन नहीं चलता है वह नहीं चल सकते। अपने को साहिबजादे समझो तो पाप खत्म हो जाएंगे। बहुत है जिनको सारा दिन बाप की याद नहीं रहती है। बाबा कहते हैं तुम्हारी बुद्धि डल क्यों हो जाती है? सेंटर पर ऐसे ऐसे बच्चे आते हैं जिनकी बुद्धि में है ही नहीं कि हम श्रीमत पर विश्व में अपना देवी स्वराज्य स्थापन कर रहे हैं। अंदर में वह नशा, वह फलक होनी चाहिए। बाबा ने पहले भी स्मृति में दिलाया कि तुम बच्चों को नशा होना चाहिए कि हम करण करावन हार बाप के बच्चे साहिबजादे हैं। और बाबा कहते हैं यह भी नशा होना चाहिए कि हम शिव बाबा की श्रीमत पर चल विश्व में देवी स्वराज्य की स्थापना करते हैं। यह नशा और फलक होना चाहिए। मुरली सुनने से रोमांच खड़े हो जाने चाहिए। यहाँ तो बाबा देखते हैं बच्चों के और ही रोमांच डेड रहते हैं। ढेर बच्चे हैं जिनकी बुद्धि में यह याद नहीं रहता कि हम श्रीमत पर बाबा की याद से विक्रम विनाश कर अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हैं। रोज बाबा समझाते हैं, बच्चे तुम वॉरियर्स हो, सेना हो, रावण पर जीत पाने वाले हो। बाप तुम्हें मंदिर लायक बनाते हैं, परंतु इतना नशा व खुशी बच्चों को इतनी रहती थोड़े ही है। कोई चीज नहीं मिली तो बस रूठ जाते हैं। बाबा को तो वंडर लगता है बच्चों की अवस्था पर, माया की जंजीरों में फंसे पड़े हैं। तुम्हारा नाम, तुम्हारी कारोबार, तुम्हारी खुशी तो वंडरफुल होनी चाहिए। बाबा आज अटेंशन दिला रहे हैं कि तुम साहिबजादे सो शहजादे बनने वाले बच्चे हो, तो तुम बच्चों को तो और ही नशा होना चाहिए। छोटी छोटी बातों में खुशी कम नहीं होनी चाहिए। जो मित्र संबंधियों को नहीं भूलते हैं वह कभी बाप को याद नहीं कर सकते। बाबा कहे जो मित्र संबंधियों को नहीं भूलते हैं वह बाप को याद कर नहीं सकेंगे, फिर क्या पद पाएंगे। वंडर लगता है। तुम बच्चों में तो बड़ा नशा चाहिए। अपने को साहिबजादे समझो तो कुछ भी मांगने की परवाह नहीं रहे। बाबा तो हमको इतना अथा खजाना देते हैं, जो 21 जन्म तक कुछ भी मांगने का ही नहीं है, इतना नशा रहना चाहिए। बाबा ने फिर स्मृति दिलाई कि बच्चों को इतना नशा रहना चाहिए कि बाबा हमारा 21 जन्मों के लिए खजाना भंडारा भरपूर कर देते हैं, जो कभी भी किसी से कुछ मांगने की दरकार नहीं, परंतु बिल्कुल ही डल जामड़ी बुद्धि है। तुम बच्चों की बुद्धि तो 7 फुट लंबी होनी चाहिए। अंडरलाइन, तुम बच्चों की बुद्धि तो 7 फुट लंबी होनी चाहिए। मनुष्यों की लंबाई अधिक से अधिक 6-7 फुट होती है। बाबा बच्चों को कितना उल्लास में लाते हैं। तुम साहिबजादे हो, दुनिया के लोग तो कुछ भी समझते नहीं, उनको तुम समझाते हो कि सिर्फ तुम यह समझो कि हम बाप के सामने बैठे हैं, बाप को याद करते रहेंगे तो विक्रम विनाश होंगे। बाप समझाते रहते हैं, बच्चे माया तुम्हारा बहुत बड़ा कड़ा दुश्मन है, दूसरों का इतना दुश्मन नहीं है जितना तुम्हारा है। मनुष्य तो जानते ही नहीं, तुच्छ बुद्धि है। बाबा रोज रोज तुम बच्चों को कहते हैं, तुम साहिबजादे हो, बाप को याद करो और दूसरों को आप समान बनाते रहो। बाबा ने तीसरी बार स्मृति में दिलाया कि तुम साहिबजादे हो तो तुम बच्चों को नशा होना चाहिए और दूसरों को भी नशा दिलाना है। तुम सबको यह भी समझा सकते हो कि भगवान तो सच्चा साहेब है ना, तो हम उनके बच्चे साहिबजादे ठहरे। तुम बच्चों को चलते फिरते बुद्धि में यह याद रखना है, सर्विस में दधीचि ऋषि मिसल हड्डियां भी दे देनी चाहिए। यहाँ हड्डी देना तो क्या, और ही अथाह सुख वैभव चाहिए। तबीयत कोई इन चीजों से थोड़े ही अच्छी होती है। तबीयत के लिए चाहिए याद की यात्रा, वह खुशी रहनी चाहिए। अरे हम तो कल्प कल्प माया से हारते आए हैं, अभी माया पर जीत पाते हैं। बाप आकर जीत पहनाते हैं। अभी भारत में कितना दुख है, अथा दुख देने वाला है रावण। वो लोग समझते हैं एरोप्लेन है, मोटरे महल है, बस यही स्वर्ग है। यह नहीं समझते हैं कि यह तो दुनिया ही खलास होनी है। लाखों करोड़ों खर्चा करते, डैम आदि बनाते, लड़ाई का सामान भी कितना ले रहे हैं। यह एक दो का खात्मा करने वाले हैं, निधन के है ना। कितना लड़ाई झगड़ा करते हैं, बात मत पूछो, कितना किचड़ा लगा पड़ा है। इसको कहा जाता है नरक। स्वर्ग की तो बड़ी महिमा है। बड़ौदा की महारानी से पूछा, महाराजा कहाँ गया, तो कहेंगे स्वर्गवासी हुआ। स्वर्ग किसको कहा जाता है यह कोई जानते नहीं। कितना घोर अंधियारा है, तुम भी घोर अंधियारे में थे। अब बाप कहते हैं तुमको ईश्वरीय बुद्धि देता हूँ, अपने को ईश्वरीय संतान साहिबजादे समझो।
बाबा ने फिर स्मृति दिलाई कि अभी बाबा ईश्वरीय बुद्धि देते हैं, नशा रहे कि हम अभी ईश्वरीय साहिबजादे बने हैं। ईश्वर पढ़ाते हैं शहजादा बनाने के लिए। बाबा कहावत सुनाते हैं ना, रीढ़ छा जाने, अर्थात बाबा कहते हैं इतनी ऊंची प्राप्ति साधारण मनुष्य क्या समझे। अभी तुम समझते हो मनुष्य भी सब भेड़ बकरियों की तरह हैं, कुछ भी नहीं जानते, क्या क्या बैठ उपमा महिमा करते हैं। तुम्हारी बुद्धि में आदि मध्य अंत का राज है। अच्छी रीति याद करो कि हम विश्व में सुख शांति स्थापन कर रहे हैं। जो मददगार बनेंगे वही ऊंच पद पाएंगे। वह भी तुम देखते हो कि कौन कौन मददगार बनते हैं। अपने दिल से हर एक पूछे कि हम क्या कर रहे हैं, हम भेड़ बकरी तो नहीं हैं। मनुष्य में अहंकार देखो कितना है, गुर गुर करने लग पड़ते हैं। तुमको तो बाप की याद रहनी चाहिए, सर्विस में हड्डियां देनी चाहिए, किसी को नाराज नहीं करना है, न होना है। बाबा कहते हैं तुम बच्चों को तो नशे में रहना है, हड्डी सर्विस करनी है और न कभी नाराज होना है, न किसी को नाराज करना है। अहंकार भी नहीं आना चाहिए। हम यह करते हैं, हम इतने होशियार हैं, यह ख्यालात आना भी देह अभिमान है। उसकी चलन ही ऐसी हो जाती है जो शर्म आ जाएंगी, नहीं तो तुम्हारे जैसा सुख और कोई को हो न सके। बाबा कहते हैं बच्चों को ज्ञान है, नशा है, होशियार भी है, लेकिन जब देह अभिमान आ जाता है तो कोई भी बात के लायक नहीं रहते हैं। नहीं तो तुम्हारे जैसा सुख और कोई को हो न सके। यह बुद्धि में याद रहे तो तुम चमकते रहो, अर्थात अर्थात सदा खुशी बनी रहेंगी। सेंटर में कोई तो अच्छे महारथी है, कोई घोड़ेसवार प्यादे भी हैं। इसमें बड़ी विशाल बुद्धि होनी चाहिए। कैसे कैसे ब्राह्मणियां हैं, कोई तो बड़ी मददगार है। सर्विस में कितनी खुशी रहती है। तुमको नशा चढ़ना चाहिए, सर्विस बगैर क्या पद पाएंगे। माँ बाप को तो बच्चों के लिए रिगार्ड रहता है, परंतु वह अपना खुद रिगार्ड नहीं रखते तो बाबा क्या रखेंगे। तुम बच्चों को थोड़े में ही सबको बाप का संदेश देना है। बोलो, बाप कहते हैं मन मना भव। गीता में कुछ अक्षर हैं, आटे में लून नमक के बराबर। यह ह्यूज दुनिया कितनी बड़ी है, बुद्धि में आना चाहिए। कितनी बड़ी दुनिया है, कितने मनुष्य हैं, यह फिर कुछ भी नहीं रहेंगे। कोई खंड का नाम निशान नहीं होगा। हम स्वर्ग के मालिक बनते हैं। यह दिन रात खुशी रहनी चाहिए। नॉलेज तो बहुत सहज है, समझाने वाले बड़े रमसबाज चाहिए। अनेक प्रकार की युक्तियां हैं। बाबा कहते हैं ज्ञान नया भी है, गुह्य भी है, इसलिए इसको समझाने वाले बड़े रमजबाज युक्ति वाले चाहिए। बाप कहते हैं मैं तुमको बहुत डिप्लोमेट बनाता हूँ। वह डिप्लोमेट एम्बेसडर को कहते हैं। तो बच्चों की बुद्धि में याद रहना चाहिए, ओहो बेहद का बाप हमको डायरेक्शन देते हैं, तुम धारण कर औरों को भी बाप का परिचय देते हो।
सिवाय तुम्हारे बाकी सारी दुनिया नास्तिक है, तुम्हारे में भी नंबरवार हैं। कोई तो नास्तिक भी है ना, बाप को याद ही नहीं करते। खुद कहते हैं बाबा हमको याद भूल जाती है, तो नास्तिक ठहरे ना। ऐसे बाप जो साहिबजादे बनाते हैं वह याद नहीं आता। यह समझने में बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। बाप कहते हैं मैं हर पाँच हजार वर्ष बाद आता हूँ, तुम्हारे द्वारा ही कार्य कराता हूँ। तुम वॉरियर्स कितने अच्छे हो, वंदे मातरम तुम गाए जाते हो। तुम ही पूज्य थे, फिर पुजारी बने हो, अब श्रीमत पर फिर से पूज्य बन रहे हो। तो तुम बच्चों को बड़ा शांति से सर्विस करनी है, तुम्हारे में अशांति नहीं होनी चाहिए। जिनकी रग रग में भूत भरे हुए हैं वह क्या पद पाएंगे, अर्थात कोई कमी अवगुण है वह क्या पद पाएंगे। लोभ भी बड़ा भूत है। बाबा सब देखते रहते हैं, हर एक की चलन कैसी है। बाबा कितना नशा चढ़ाते हैं, कोई सर्विस नहीं करते, सिर्फ खाते पीते रहते हैं, फिर 21 जन्म सर्विस करनी पड़ेगी। दास दासी भी तो बनेंगे ना, पिछाड़ी में सबको साक्षात्कार होना है। दिल पर तो सर्विसेबल ही चढ़ेंगे, अर्थात बाप दादा के दिल पर तो वही चढ़ेंगे जो सर्विसेबल बच्चे हैं, लायक हैं। तुम्हारी सर्विस ही यह है, किसी को अमर लोक का वासी बनाना। बाबा हिम्मत तो बहुत दिलाते हैं, धारणा करो, देह अभिमानियों को धारणा हो नहीं सकती। तुम जानते हो बाप को याद कर हम वैश्यालय से शिवालय में जाते हैं, तो ऐसा बनकर भी दिखाना है। बाबा तो चिट्ठियों में लिखते हैं, लाडले रूहानी साहिबजादों अब श्रीमत पर चलेंगे, महारथी बनेंगे तो साहिबजादे जरूर बनेंगे। एम ऑब्जेक्ट ही यह है, एक ही सच्चा बाबा तुमको सब बातें अच्छी रीति समझा रहे हैं। सर्विस कर औरों का भी कल्याण करते रहो। योग बल नहीं तो फिर इच्छाएं होती हैं, यह चाहिए वह चाहिए, वह खुशी नहीं रहती। कहा जाता है खुशी जैसी खुराक नहीं। साहिबजादों को तो बहुत खुशी रहनी चाहिए, वह नहीं है तो फिर अनेक प्रकार की बातें आती हैं। अरे बाबा विश्व की बादशाही दे रहे हैं, बाकी और क्या चाहिए। हर एक अपने दिल से पूछे कि हम इतने मीठे बाबा की क्या सर्विस करते हैं। एक तो बाबा कहते हैं बच्चों को नशा होना चाहिए, और जिनको नशा होगा उनको खुशी रहेंगी, और जिनको नशा होगा उनका शरीर भी स्वस्थ रहेगा और वह सर्विस भी अच्छी कर सकेंगे। इसलिए बाबा कहते हैं नशा रहे कि हम बाप दादा के लाडले रूहानी साहिबजादे हैं। बाबा कहते हैं सबको मैसेज देते जाओ, साहिब आया हुआ है। वास्तव में तो तुम सब ब्रदर्स हो। भल कहते हैं हम सब आत्मा भाई भाई को मदद करनी चाहिए। इस ख्याल से भाई कह देते हैं।
यहाँ तो बाप कहते हैं तुम एक बाप के बच्चे आत्मा भाई हो। बाप है ही स्वर्ग की स्थापना करने वाला, हेवन बनाते हैं बच्चों द्वारा। सर्विस की युक्तियां तो बहुत समझाते रहते हैं, मित्र संबंधियों को भी समझाना है। देखो बच्चे विलायत में हैं, वह भी सर्विस कर रहे हैं। दिन प्रतिदिन लोग आफतें देख कर समझेंगे, मरने के पहले वर्षा तो ले ले। बच्चे अपने मित्र संबंधियों को भी उठा रहे हैं, पवित्र भी रहते हैं। बाकी निरंतर आत्मा भाई की अवस्था रहे वह मुश्किल है। बाप ने तो बच्चों को साहिबजादे का टाइटल कितना अच्छा दिया है। आज बाबा ने आज का स्वमान पक्का करा दिया कि हम कौन हैं, बाप दादा के रूहानी साहिबजादे। यह टाइटल बहुत अच्छा है। अपने को देखना चाहिए, सर्विस नहीं करेंगे तो हम क्या बनेंगे। अगर कोई ने जमा किया तो वह खाते खाते चुक्त हो गया और ही उनके खाते में चढ़ता है। सर्विस करने वालों को कभी यह ख्याल न आए कि हमने इतना दिया, उनसे बाकी परवरिश होती है। इसलिए मदद करने वालों की खातरी भी की जाती है। समझना चाहिए वह खिलाने वाला है। रूहानी बच्चे तुमको खिलाते हैं, तुम उनकी सेवा करते हो, यह बड़ा हिसाब है। मनसा वाचा कर्मणा उन्हों की सर्विस ही नहीं करेंगे तो वह खुशी कैसे होंगी। बाबा कहते हैं जो खिलाने वाला है, जो पालना करने वाला है, तो मनसा वाचा कर्मणा अगर उनकी सेवा नहीं करेंगे तो खुशी कैसे रहेंगी। शिव बाबा को याद कर भोजन बनाते हैं तो उनकी ताकत मिलेंगी। दिल से पूछना है, हम सबको राजी करते हैं। महारथी बच्चे कितनी सर्विस कर रहे हैं। बाबा रेगजिन पर चित्र बनवाते हैं, यह चित्र कभी टूटेंगे फूटेंगे नहीं। बाबा के बच्चे बैठे हैं, आप यही भेज देंगे। बाबा फिर पैसे कहाँ ले जाएंगे। यह सब सेंटर्स कैसे चलते हैं, बच्चे ही चलाते हैं ना। शिव बाबा कहते हैं मेरे पास तो एक कौड़ी भी नहीं है। आगे चलकर तुमको आपे ही आकर कहेंगे हमारे मकान तुम काम में लगाओ। तुम कहेंगे अब टू लेट। बाबा है ही गरीब निवास, गरीबों के पास कहाँ से आए। कोई तो करोड़पति पदमपति भी है, उन्हों के लिए यहाँ ही स्वर्ग है। यह है माया का पंप, उनका फॉल हो रहा है, अर्थात गिरती कला की ओर है। बाप कहते हैं तुम पहले साहेबजादे बने हो, फिर शहजादे जाकर बनेंगे, परंतु इतनी सर्विस भी करके दिखाओ ना। लेकिन वह तभी बनेंगे जब सर्विस करके दिखाएंगे। बहुत खुशी में रहना चाहिए। हम साहेबजादे हैं, फिर शहजादे बनने वाले हैं। शहजादे तब बनेंगे जब बहुतों की सर्विस करेंगे। कितनी खुशी का पारा चढ़ना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते।
सारी मुरली से धारणा के लिए सार है। पहला, किसी को कभी न तो नाराज करना है ना नाराज होना है। अपनी होशियारी का या सेवा करने का अहंकार नहीं दिखाना है। जैसे बाप बच्चों का रिगार्ड रखते हैं, ऐसे स्वयं का रिगार्ड स्वयं ही रखना है। दूसरा, योग बल से अपनी स्व इच्छाएं समाप्त करनी है। सदा इसी खुशी व नशे में रहना है कि हम साहिबजादे सो शहजादे बनने वाले हैं। सदा शांति में रह सर्विस करनी है। रग रग में जो भूत भरे हुए हैं उन्हें निकाल देना है। आज बाबा ने वरदान दिया, ब्राह्मण जीवन में बाप द्वारा लाइट का ताज प्राप्त करने वाली महान भाग्यवान आत्मा भव। ब्राह्मण जीवन में बाप द्वारा लाइट का ताज प्राप्त करने वाली महान भाग्यवान आत्मा भव। स्पष्टीकरण है, संगम योगी ब्राह्मण जीवन की विशेषता पवित्रता है। पवित्रता की निशानी लाइट का ताज है, जो हर ब्राह्मण आत्मा को बाप द्वारा प्राप्त होता है। पवित्रता की लाइट का यह ताज उस रत्न जड़ित ताज से अति श्रेष्ठ है। महान आत्मा, परमात्मा भाग्यवान आत्मा, ऊंचे से ऊंची आत्मा की यह ताज निशानी है। बाप दादा हर एक बच्चे को जन्म से पवित्र भव का वरदान देते हैं, जिसका सूचक लाइट का ताज है। आज बाबा ने पवित्रता के ताज की स्मृति दिलाई। बाबा कहे, संगम युग की विशेषता ही है पवित्रता, और पवित्रता की निशानी है लाइट का ताज, जो बाबा ने संगम पर हर एक ब्राह्मण आत्मा को लाइट का ताज पहनाया है। Aaj Ka Slogan है, बेहद की वैराग वृत्ति द्वारा इच्छाओं के वश परेशान आत्माओं की परेशानी दूर करो। बेहद की वैराग वृत्ति द्वारा इच्छाओं के वश परेशान आत्माओं की परेशानी दूर करो। आज 5 जून का Avyakt Ishara है। इशारे का लक्ष्य है कर्म योगी बनो। कर्म अर्थात व्यवहार, योग अर्थात परमार्थ, परमार्थ अर्थात परम पिता की सेवार्थ। तो व्यवहार और परमार्थ दोनों साथ साथ रहे, इसको कहा जाता है श्रीमत पर चलने वाले कर्म योगी। मैं सिर्फ व्यवहारी नहीं, लेकिन व्यवहारी और परमार्थी, अर्थात जो कर रहा हूँ वह ईश्वरीय सेवा अर्थ कर रहा हूँ। इस स्मृति से एक ही तन द्वारा एक ही समय मन और धन की डबल कमाई होती रहेंगी। बाबा कहे कर्म अर्थात व्यवहार और योग अर्थात परमार्थ और परमार्थ अर्थात परम पिता की सेवा अर्थ। तो हर कर्म करते हुए सदा यह तीन समान स्मृति में रहे तो तन, मन और धन तीनों की कमाई सदा होती रहेंगी। पहला, हम बाप दादा की छत्र छाया के नीचे हैं। बाप दादा का वरदानी हाथ हमारे सिर पर है। याद की यह छतरी सबसे बड़ी सेफ्टी का साधन है। दूसरा समान है, मैं आत्मा उस सर्वशक्तिमान बाप के साथ कंबाइंड हूँ, तो उनकी मदद का सदा अनुभव होता रहेगा।
और तीसरा स्वमान है, करावनहार करा रहा है, मैं आत्मा निमित्त करनहार बन कर्म कर रही हूँ। यह स्मृति निमित्त और निर्माण चित्त बना देंगी। सदा हल्कापन का अनुभव करेंगे। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।